आज का टॉपिक है गेप्रियम थैलिवाइट सिंथेसिस बहुत ही सिंपल रियक्षिन है इसकी मैं रियक्षिन आपको आज सिखा रहा हूं तीजारे स्टैप में हैं सभी स्टैप इंपोड़ेंट है तरीक से डोट करते जाएगा देखिएगा इसकी आपको पतातुए इसकी प्रकूब के बनाने में वहता है लेकिन यह एक्षिन दारेक्ट इंग स्टैप में हम नहीं बना सकते हैं इसकी जडाद है सबसे पहले हम इसमें क्या देखिए आप सबसे पहले मैं हैं इसमें लेने वाला हूं यह पैंजी रहें है, इसमें मैंने यह अन्टरनेट बांड आए हैं, और यह इसमें मैं एड़ दर्गा हूँ, C-O-H, दूसरा पार्ट भी अबर और और अर्थो पंडिशन में हैं, और इसमें मैं एड़ कर रहा हूँ, C-O-H, सबसे पहले हमें इसका नाम जानना है, और यह है थैलिक एसिड, पी-एच, टी-एच-ए, डबल-L-I-C, थैलिक एसिड, यह फर्मूला पहले हैं, तो सबसे पहला पाम है, हम इस मैं थैलिक एसिड से सुवाद करते हैं, और कैसे प्राइमरी एमिन बनाएंगे, आप अब भी देखेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताने को लोग, तो सबसे पहले थैलिक एसिड से स्टार करते हैं, और इसको हीट करेंगे, थैलिक एसिड को हीट करेंगे, तो इसमेंसे बाटर मॉलीक्यूल लिभरेट होगा, एच टुओ ये देखें, बाटर मॉलीक्यूल कहां से निकालना हैं, आपको यहांपा देखना है, इसका एच लेना हैं, और नीचे बाले पार्ट से ओ एच लेना है, ऐसा आपजिट भी कर सकते हो, ये देखें बाटर और अब देखें बाटर मॉलीकूल निकाले के बाद हमारे पाद जो भी कुछ बचता है हमरे सबाइसा लिप देते हैं यह हमारे पास बचा हुआ है सी डबल बॉंड हो नीचे भी सी डबल बॉंड हो और एक हो बचा हुआ है यहां पर ओ निल देगी वाटर मॉलीकूल निकला है यह क्या बन गया इसका नाम मैं निकला हूँ बी एच दी एच एच ए थेलिक एन हाइड्राइड एन हाइड ग्राइड ए थेलिक एन हाइड्राइड है थेले के नाइट्राइट की हम फिर रियेक्शन कराएंगे अमोनिया के साथ इन एच्छी के साथ रियेक्शन कराना है तो देखें मैं इसको कैसे एड़्जेस्ट करेंगे ए रहा एंड और ए रहा एज एक एच यहां पर आया और एक एच यहां पर देखें यह एच्छी है इस तरह मुझे बाटर मॉलेक्वल लिवरेट करना है तो देखें यह वाला बाटर मॉलेक्वल हमें ऐसे निकलना है यह वाटर मॉलेक्वल में आसने का देखें हमारे पास केकल एच बचेगा तो यहां पर फिर लिख देते हैं माइनस एच्टू फिर वाटर मॉलेक्वल में आसने वरेट किया और यह कंपॉंड बनेगा इसको देखें क्या बनेगा यहां पर हमारे पास बच रहा है क्योंड सी डबर बॉंड हो नो चेंज सी डबर बॉंड हो बैसा का बैसा लिखा हुआ क्योंड यह निकल गया एच बचा रहा हमारे पास तो यहां पर हम इसमें एन और एच को एड कर देते हैं इसका नाम है थैली माइड पी एच टी एच एज ए थैली माइड माइड यह बनके आपका थैली माइड थैली माइड थैली माइड यह बना हुआ है इसकी रियक्शन आगे कर आते हैं इस टैप नीचे रियक्शन इसके लिए एक सब एलकोहलिक के ओ इस से करेंगे या इथेनोलिक के ओ एच इससे रियक्शन करेंगे तो यहां भी वाटर मॉलीक्व लेलेट होगा माइनस हैंज टो यह कैसे होगा देखें यह बाटर मॉलीक्व निकल जाएगा यह से इसमें एच की जगे पर यहां पर यह एच इसका और इसका हो आच यह वाटर मालेक्यर के रूपनी का जाएगा के यहां पर आजाएगा तो जो कमपाउंड बनेगा आप देखे न वो यह होगा सी डबल कॉन ओ सी डबल कॉन ओ और एन के साथ कॉन बढ़ जाएगा और यह के वाटर मालेक्यर ने कल दिया इससे बोलते हैं पॉटेशियम थेलिमाइड पॉटेशियम थेलिमाइड यह पॉटेशियम थेलिमाइड है यह आगे फिल्म रियक्ट करेगा इसकी रियक्शन कराते हैं बन डिग्री एलके है राइड से आज सिंगल पहुंद एक्स तो यहां से आप देखेंगे कि यह के और यह एक्स यह बाहार में निकल जाते हैं और यह आजागे हैं अपर माइनस के एक्स और आज अपके एन से अपने चो जाएगा तो यह कंपॉंड बनेंगा हमारा एं कि दबल गों को इसमें कोई चेंजिंग अम्री करेंगे हैं बस चेंजिंग कहां होना है एन जैसा का जैसा है और एन से कोई बिल जाएगा आज एक कंपॉंड बन गया और इसका नाम होता है एन एलकाएल एन एलकाएल फैली माइड इस बन गया हो यह आगे फिल रियक्ट करेगा इसका हम करते हैं हाइप्रोलाइसिस एच पॉजिटिव अबलिक वाटर या तो आसीडिक मीडियम में या फिर बेसिग मीडियम में और वाटर के टू पॉलिक्टूर लेते हैं और यह इस तरीके से यहां पर जुड़ेंगे इस टू एच्टो में वान वाटर यहां पर अटाइच होगा और वाटर यहां पर अटाइच होगा कि यह बाना पार्ट हमारा है कि एक थैले कर्शिट बढ़के निकल जाएगा और वाट दो एच्ट बचे बोट टू एच्ट यहां पर इसके साथ यह कर दो प्राइस एच्ट यहां पर लेना है तो देखिए जो का पॉर्ट बनेंगा वो यह हैं सी ओ ओ ओ एच्ट और सी ओ ओ ओ एच्ट जो तैनिकेसिन होने यहां दिया था वो निकल के बाहर हो जाता है और जो में कंपोर्ण हमारा बनता है वो होता है आर एन एच्ट यानि वट डिग्री माएं वन डिग्री माएं यह है फाइनल प्रॉड़ेक्ट देखिए इस टैप तो कापी लंगी है लेकिन मास्ट इंपोर्णेंट है ट्रॉइल्थ क्लास में यह पूछी जाती है जैसा जैसा विकान के आईएगा इस टैप आप याद कर लि वन टू त्री फोर फाइब फाइब स्टेप में यह कंप्लीट होती है एक्शन और अगर आँ एक बार इसको अच्छे से अगर पॉपी में निकाल के देख लेते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तैंक यू नेक्स्ट वीडियो बिल बी कंटीनू